So hi guys, this is Sunil Malvia और आप देख रहे है Gendron Tech तो चलिए दोस्तो आपको लिए चलते हैं गाजट की विचेत्रत दुनिया में पर उसे पहले दोस्तो सब्सक्राइब जरूर करें सब्सक्राइब करें हमारे चानल Gendron Tech को और बेल आइकन को दबाईए ताकि लेटेस वीडियो आप सबसे पहले देख पाए दोस्तो हमारे सबसे पहले गाजट का नाम है Fixatech Pro 1 इस मुबाइल की खासियत यह है कि इसमें आपको मिलेगा Android का मज़ा और साथ में Physical Modern Keyboard सपोर्ट जब आप फोन को Unfold करोगे तो आपको मिलेगा एक Tilted Keyboard Expert की माने तो Physical Keyboard पर टाइपिंग करना बहुत ही आसान होता है और Luxurious भी फील करवाता है इस Keyboard में 64 बटन मिलेंगे जहां पर आपको Tab, Cap Lock, Delete और Backspace जैसे बटन मिल जाएंगे In fact दोस्तो रात में टाइपिंग करना भी बहुत आसान है क्योंकि इसमें आपको Backlight Keyboard का सपोर्ट भी दिया गया है इस फोन पर आपको स्क्रीन 5.9 इंच की मिलेगी जो बहुत ही बड़िया साइज है आपके कामों को लेकर और साथ में Curved Edge स्क्रीन जो बहुत ही बड़िया दिखाता है इस फोन को Operating Memory की बात करें तो 6 GB आपको मिल जाएगी Storage 120 GB और इसे आप लगबग 2 TB तक Extend कर सकते है है ना एक Powerful Phone Rear Camera 12 Megapixel और Front Camera 8 Megapixel आपको मिलेगा Phone के एक साइड पर आपको Fingerprint Sensor भी दिया गया है तो ये Powerful Phone अगर आप खरीदना चाहते है तो खरीद सकते है क्योंकि ये Market में Available है खरीदने का Link Description Box में दिया गया है तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अब हमारे दूसरे फोन की तरफ जिसका नाम है Arc दोस्तों ये एक बहुत ही विचित्र फोन है और ये Google का प्रोजेक्ट है एक ऐसा फोन जिसे Configure आप खुद कर सकते है यानि आपको मिलेगी पूरी Freedom आपके फोन को बनाने की और आपके फोन को Configure करने की इनफेक्ट फोन के किसी मोडिल के खराब होने पर भी आप उसे आसानी से Replace कर पाएंगे इस अनो के फोन पर आप चाहें तो Night Vision Camera यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी Medical Devices आप अपने अनुसार सारी चीज़े डिसाइड कर पाएंगे तो दोस्तो इस फोन के लिए थोड़ा करना होगा इंतजार क्यूंकि Google इस वक्त अपने Pixel फोन से खुश है तो ये प्रोजेक्ट देखते हैं कब लाउंच होता है तो चलिए दोस्तो बढ़ते हैं अब हमारे तीसरे फोन की तरफ तो दोस्तो हमारा तीसरा फोन जो है वो हमारे गेमिंग भाई लोग के लिए है यानि कि आप गेमिंग कम्यूनिटी वाले लोगों के लिए यह है एक true gaming phone ROG Asus की तरफ से इस phone में आपको मिलेगा एक ऐसा cooling system जो आपके phone की performance को कम नहीं होने देगा एक millisecond से भी बढ़िया response rate और 90 Hz का refresh rate जो एक बहुती better performance device बना देता है इस phone को इस phone में एक massive 2.96 GHz का processor दिया गया है जो बहुती high end processor है जो आपके game को कभी lag नहीं होने देगा कुछ और बढ़िया feature की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा HDR display, high sensitivity air trigger sensor और 4 speed back system सारे plugs भी side में दिये गया है जो game खिलते वक्त आपको दिक्कत नहीं देंगे gaming का मजाले असली ROG gaming phone पर खरीदना चाहे तो जरूर खरीदे इसका purchase link इस video की description box में दिया है दोस्तो हमारे अगले phone का नाम है LG G8 Think दोस्तो ये phone लगबग May 2019 के आसपास launch हो सकता है LG चाहे तो Samsung को एक बहुत अच्छी टक्कर दे सकता है क्योंकि LG में वो बात है innovation को लेकर LG बहुत वक्स से एक खास feature पर काम कर रहा है नाम है Z Camera Z Camera काम आता है किसी भी shape को recognize करने के लिए या फिर distance पता करने के लिए जहाँ पर वो light traveling के distance को calculate करेगा आप अपने phone को gesture से भी control कर पाएंगे जैसे कि zoom in करना या zoom out करना या फिर app के bitch switch करना या फिर songs के volume को up या down करना आप अपने phone को unlock और lock भी कर सकते हैं बिना phone को चुए जैसे face unlock LG G8 पर आप अपने photo के background को भी blur कर सकते हैं बट यही चीज आप video के साथ भी कर पाएंगे है ना एक बड़ी आसा phone तो थोड़ा इंतजार करें इस phone के launch होने का तो दोस्तो अगर आप चाते हैं कि आपको ये phone खरीदना है तो थोड़ा आपको इंतजार करना होगा आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजे क्योंकि जब भी ये phone launch होगा मैं आपको notify जरूर करूँगा और दोस्तो ये अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक like बड़न जरूर तपाए दोस्तो हम पहुँच गए हैं हमारे आखरी coolest phone की तरफ जो है मोटरूला दोस्तो ये है मोटरूला का legendary phone का एक और नमूला मोटरूला Razer V4 मोटरूला का Razer V3 एक बहुती बड़िया सा phone था बट अब दोस्तो V4 एक दमदार phone है और वो भी कुछ extra features के साथ दोस्तो इस phone की ज़ादा जानकारी तो हमारे पास नहीं है बट कहा जा रहा है कि ये phone थोड़ा सा game changer होगा पाकी सबी phones के लिए वैसे फिलाल इस phone की कोई भी official presentation issue नहीं हुई है market में कहा जा रहा है कि ये phone लगबख 2020 के शुरू के दौर में launch किया जाएगा वैसे भी 2019 folding screens का जमाना है क्या पता मोटरूला बाजी मार जाए एक बड़िया से folding phone को बना कर इंतजार जरूर रहेगा इस बड़िया से phone का दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो एक like बटन तो इस वीडियो के लिए बनता है और मुझे comment करके बताए कि आपको ये gadget कैसे लगे है और इस वीडियो को दोस्तों जरूर अपनी girlfriend और friend के साथ शेर करे WhatsApp या फिर Facebook पर और स्क्रीन पर दिये हुए photo को प्लिक करे और चैनल को आज ही सब्सक्राइब करे फिलाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही बहुत बहुत शुकर है वीडियो देखने के लिए